हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम ईशान इंटरनेशनल के ipo के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इस ipo के अंदर आपको कितना लिस्टिंग गेन होगा और आपको इस ipo में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए, जो कंपनी है 1995 में ये कंपनी स्टार्ट हो गई थी, यानी कि मोर देन 25 ईयर्स इस कंपनी को स्टार्ट हुए हो चुके हैं। तो देखिए, ये जो कंपनी है, जो भी बिल्डिंग के जो प्रोजेक्ट्स वगैरह होते हैं तो वहाँ पे जो मशीन की रिक्वायरमेंट होती है और जो भी इंस्टॉलेशन वगैरह करना होता है तो वो सर्विसेज ये कंपनी प्रोवाइड करवाती है। और उसके अलावा अगर आप देखोगे, जो शुगर प्लांट्स होते हैं, जो जैगरी प्लांट्स होते हैं और जो फार्मास्यूटिकल के जो प्लांट्स होते हैं, तो उस उसके लिए जो ऑपरेशनल ट्रेनिंग होती है वो भी ये कंपनी प्रोवाइड करवाने का काम करती है। और ये जो कंपनी है ये हाई एंड इंजीनियरिंग सर्विसेज भी प्रोवाइड करवाती है, जो हाइड्रो पावर, शुगर और जैगरी और इनके अंदर जो रिक्वायरमेंट होती है तो वो यहाँ पे इंजीनियरिंग सर्विसेज भी ये कंपनी प्रोवाइड करवाने का काम करती है। तो बेसिकली अगर हम इसे शॉर्ट फॉर्म में अगर हम समझेंगे तो देखिए, जो भी बिल्डिंग वगैरह बनती है या फिर जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड जो भी काम होता है तो वहाँ पे जो भी मशीन की रिक्वायरमेंट होती है तो वो ये कंपनी प्रोवाइड करवाने का काम करती है और उसे सेल करने का भी ये कंपनी हमें यहाँ पे काम करती हुई ये कंपनी हमें नजर आती है। और अगर हम देखेंगे तो इनके जो इक्विपमेंट है ये कंपनी इंटरनेशनल मार्केट में भी सेल करती है। जैसे कि अगर आप देखोगे फिलीपाइंस और वियतनाम और उसके अलावा इंडोनेशिया के अंदर हमें कंपनी के प्रोडक्ट्स यहाँ पे एक्सपोर्ट होते हुए नजर आते हैं। और अगर हम कंपनी के क्लाइंट की अगर हम बात करेंगे तो देखिए, क्लाइंट के यहाँ पे नाम काफ़ी ज़्यादा है, मेरे ख्याल से आपको दिख रहे होंगे ये जो ब्लैक में नाम लिखे हुए हैं, आ, उसमें से मैं मेन मेन आपको यहाँ पे नाम बता दूंगा। देखिए, एनसीसी जो इंडिया में कंपनी लिस्टेड है, उसके अलावा बुस्को sugar milling company, universal Robina corporation, ये सब हमें कंपनी के क्लाइंट्स हमें यहाँ पे नजर आते हैं। तो देखिए, जब कोई भी छोटी कंपनी होती है और उसके बड़े कस्टमर्स यानी कि जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती है और वो अगर उसके क्लाइंट्स होते हैं तो वहाँ पे डेफिनेटली मार्जिन काफ़ी कम हो जाते हैं, क्योंकि ये जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती है इनकी जो बार्गेनिंग पावर होती है वो हमें काफ़ी ज़्यादा नजर आती है। अगर हम कंपनी के ऑफिस की अगर हम बात करेंगे तो देखिए, कंपनी ने फिलीपाइंस, इंडोनेशिया, जो हैनोई जो वियतनाम के अंदर है तो वहाँ पे कंपनी ने अपने ऑफिस को यहाँ पे सेटअप किया है और केन्या के अंदर भी कंपनी का ऑफिस हमें बनता हुआ नजर आ रहा है। इन the process यानी कि अभी वो ऑफिस सेटअप हो रहा है। अगर हम यहाँ पे कंपनी के मैनेजमेंट की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आईएसओ सर्टिफिकेशन यहाँ पे कंपनी को यहाँ पे मिला हुआ है, तो ये हमें काफ़ी अच्छी बात नजर आती है, क्योंकि कोई भी सर्टिफिकेशन अगर कंपनी को मिलता है या फिर कोई भी कंपनी को मिलता है तो वो दिखाता है कि कंपनी के जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है वो वहाँ पे काफ़ी अच्छी है, तभी उन्हें सर्टिफिकेशन मिला है। अगर हम कंपनी के प्रोडक्ट की अगर हम बात करेंगे तो देखिए, प्रोडक्ट की लिस्ट यहाँ पे काफ़ी बड़ी है। मैं इसमें कुछ कुछ जो मेन प्रोडक्ट्स हैं उनकी अगर मैं बात करूंगा तो देखिए, गियर बॉक्सेज यहाँ पे ये कंपनी बनाती है, जो जैगरी प्लांट होते हैं और जो केन क्रशिंग इक्विपमेंट्स होते हैं वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। और उसके अलावा अगर आप देखोगे एसी मोटर जो कि 1500 किलोवाट की जो मिल ड्राइव होती है वो भी ये कंपनी बनाने का काम करती है और ये बाकी के प्रोडक्ट्स ये कंपनी बनाने का काम करती है। वॉशिंग मशीन भी ये कंपनी बनाती है। देखिए, बहुत ज़्यादा एक छोटे लेवल पे इतना ज़्यादा प्रोडक्ट यहाँ पे बनाना मेरे ख्याल से ये बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन है, यानी कि कोई भी प्रोडक्ट ऐसा नहीं है जहाँ पे कंपनी के लिए कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है या फिर ऐसा है कि ये प्रोडक्ट ही कंपनी के लिए एक अच्छा खासा एक हंड्रेड करोड़ का बिजनेस यहाँ पे कंपनी के लिए क्रिएट करेगा, तो ऐसा कोई भी, भी, भी प्रोडक्ट हमें यहाँ पे नजर नहीं आता है। अब अगर हम यहाँ पे कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए साउथ ईस्ट एशिया के अंदर कंपनी का ब्रांड प्रेजेंस काफ़ी अच्छा है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो लगातार अलग-अलग सेक्टर में जो कंपनी जा रही है, जैसे कि मैंने आपको बोला था कि एक अलग-अलग प्रोडक्ट ये कंपनी सेल करती है, काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट हमें यहाँ पे कंपनी के नज़र आते हैं। तो कभी भी किसी की ज़्यादा डिमांड अगर क्रिएट होती है तो वहाँ पे रेवेन्यू ज़्यादा होगा। तो देखिए ये चीज़ें अलग है, लेकिन कंपनी का फोकस तो यही है कि हाँ, किसी प्रोडक्ट की डिमांड अगर कम हो तो वहाँ पे कोई और प्रोडक्ट ऐड हो जाए, यानी कि कोई प्रोडक्ट ऐसा नहीं है जिसकी डिमांड हमेशा लगातार रहेगी। अगर हम बात करेंगे तो सस्टेनेबल ऑर्डर बुक हमें यहाँ पे कंपनी की नज़र आती है। क्वालिटी के ऊपर ये कंपनी का फोकस रहता है और जो कंपनी के कस्टमर्स है वो कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं उनसे सेटिस्फाइड हैं। और अगर हम यहाँ पे उसके अलावा अगर हम बात करेंगे तो सप्लाई और लॉजिस्टिक चेन यहाँ पे इनका वेल एस्टेब्लिश्ड है। लेकिन अगर हम देखेंगे अभी जो यूक्रेन और रशिया का वॉर हुआ है तो वहाँ पे लॉजिस्टिक में थोड़े से इश्यूज हुए हैं और बहुत बड़ी बड़ी जो कंपनीज है जिनके अगर आप देखोगे मोर देन हंड्रेड करोड़ के प्रॉफिट है, उन्हें भी वहाँ पे ये लॉजिस्टिक से रिलेटेड इश्यूज देखे और उनके मार्जिन पे वहाँ पे फर्क पड़ा है। क्योंकि लॉजिस्टिक की जो कॉस्ट है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है और इतना ज़्यादा वो अपने डायरेक्ट जो फिनिश प्रोडक्ट्स है उनको वहाँ पे नहीं बढ़ा सकते। तो वो देखा जाए तो एक छोटी कंपनी होने के बावजूद यहाँ पे कंपनी को भी वहाँ पे ज़्यादा प्रेशर हमें यहाँ पे इनको भी यहाँ पे देखने को मिला होगा। अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्या है तो देखिए कंपनी यहाँ पे जॉइंट वेंचर या फिर एक्विजिशन से रिलेटेड यहाँ पे ये ipo के पैसे को यूटिलाइज करने वाली है, यानी कि अगर कोई और कंपनी वगैरह रहेगी तो उसे वहाँ पे कंपनी खरीदेगी। तो देखिए हार्डली 18 करोड़ रुपए ये कंपनी रेज कर रही है, तो वहाँ पे क्या एक्विजिशन कंपनी कर लेगी और वहाँ पर भी जो कंपनी के ipo के जो एक्सपेंसेस होने वाले वो भी इसी पैसे से यूटिलाइज होने वाला है और यहाँ पे वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट भी कंपनी इससे फुलफिल करने वाली है। तो प्रपोज जॉइंट वेंचर मेरे ख्याल से हो सकता है किसी और कंपनी के साथ में वहाँ पे कंपनी मर्ज हो सकती है, ऐसा हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई कंपनी को एक्विजिशन मेरे ख्याल से यहाँ पर होगा, और होगा भी तो भी एक छोटा मोटा 4-5 करोड़ का होगा और वो आने वाले टाइम पे एक काफी long term point of view से वो वैल्यू एडिशन कंपनी के लिए कर सकता है। अब अगर हम कंपनी के प्रमोटर्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए शांतनु श्रीवास्तव कंपनी के प्रमोटर्स हैं। और अगर हम यहाँ पे कंपनी के एसेट की अगर हम बात करेंगे सबसे पहले फाइनेंशियल्स में तो 15 लाख का एसेट यहाँ पे कंपनी का था और अभी 18 लाख रुपए का कंपनी का एसेट का नंबर हमें नजर आता है। तो हार्डली 3 करोड़ से ये नंबर हमें ग्रोथ हुआ नजर आया है। अराउंड अगर हम देखेंगे 3 साल का परफॉर्मेंस हमें यहाँ पे कंपनी का देखने को मिलता है। बाकी अगर हम रेवेन्यू के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे 27 करोड़ के रेवेन्यू के नंबर थे, फिर उसके बाद में ये नंबर 22 करोड़ पे आया था, जबकि इस साल हमने कोई भी कोविड की प्रॉब्लम नहीं देखी थी। फिर बाद में अगर हम देखेंगे तो 2021 में कोविड की प्रॉब्लम थी, तो एक तरीके से 22 करोड़ का वहाँ पे रेवेन्यू हुआ था और प्रॉफिटेबिलिटी भी वहाँ पे कंपनी की कम हुई थी। और अगर हम अभी देखेंगे तो लगभग 10 महीने में कंपनी ने 17 करोड़ का रेवेन्यू किया है, तो एक तरीके से जो पिछले साल की कंपनी की जो रन रेट चल रही थी तो वही रन रेट हमें यहाँ पे चलती हुई नजर आ रही है। तो कोई ज्यादा ग्रोथ हमें यहाँ पे फाइनेंशियल्स में देखने को नहीं मिल रही है, तो ये काफी बड़ा नेगेटिव फैक्टर है। अब आप बोलोगे कि यार 15 लाख से कंपैरिजन में प्रॉफिटेबिलिटी 1 करोड़ 20 लाख की हो गई है, तो, तो ये तो काफी अच्छी बात है। देखिए मेरे ख्याल से यहाँ पे रेवेन्यू पे ज्यादा फोकस होना चाहिए कि अगर आपके रेवेन्यू के नंबर्स अगर ज्यादा नहीं बढ़ेंगे तो इन्फ्लेशन जिस तरीके से हमें बढ़ता हुआ नजर आ रहा है तो आपकी जो कॉस्ट है वो डेफिनेटली आने वाले टाइम पे बढ़ेगी, तो वहाँ पे कभी ना कभी प्रॉफिटेबिलिटी आपकी एंड एट द एंड आपकी कम होती हुई हमें नजर आएगी आएगी। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी पे ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए, यहाँ पर आपका ज़्यादा फोकस रेवेन्यू पे होना चाहिए। अब यहाँ पे ipo डिटेल्स के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए 9 सितंबर को ये ipo ओपन होने वाला है और 14 सितंबर को ये ipo में क्लोज होता हुआ नजर आएगा। दस रुपये पे यहाँ पे फेस वैल्यू कंपनी की हमें नजर आती है। अराउंड साठ रुपये पर शेयर पे यहाँ पे कंपनी शेयर दे रही है और सोलह सौ शेयर्स का हमें यहाँ पे लॉट नजर आता है। अठारह करोड़ चौबीस लाख रुपए का हमें यहाँ पे ipo नजर आता है। और अगर हम देखेंगे तो फिक्स प्राइस इशू प्राइस है, यानी कि यहाँ पे कोई कट ऑफ प्राइस वो नहीं है, यानी कि एग्जैक्ट प्राइस पे यहाँ पे आपको शेयर्स मिलने वाले हैं। एनएसई के एसएमई प्लेटफॉर्म पे ये कंपनी लिस्ट होने वाली है और लगभग अगर हम देखेंगे नौ करोड़ बारह लाख का हमें यहाँ पे रिटेल कोटा नजर आता है और नौ करोड़ बारह लाख का हमें यहाँ पे एचएनआई कोटा नजर आता है। तो देखिए अगर आपको यहाँ पे एक लॉट के लिए अगर आपको अप्लाई करना है तो देखिए यहाँ पे मैंने गलती बोल दिया, ये अस्सी रुपये पर शेयर है, यानी कि एटी रुपीज़ पर शेयर आपको यहाँ पे लगने वाले हैं, ये सिक्सटी रुपीज़ नहीं है। तो एटी रुपीज़ के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो एक लॉट को अप्लाई करने के लिए one lakh twenty eight thousand rupees यहाँ पे आपको लगेंगे। तो दो लॉट, दो लॉट के लिए अगर आप जाओगे तो वहाँ पे two lakh fifty six thousand rupees के लगभग वो अमाउंट आ जाएगा। तो देखिए रिटेल कैटेगरी के अंदर आप यहाँ पे एक लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि मैक्सिमम जो लिमिट रहती है वो रिटेल इन्वेस्टर के अंदर दो लाख की ही रहती है। तो अगर आपको एक लॉट से ज़्यादा की एप्लीकेशन अगर आपको लगानी है तो आपको एचएनआई कोटा में एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। तो एट the end आपको यहाँ पे क्या करना चाहिए, तो देखिए मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरीके से काफ़ी स्पीडीली अगर आप देखोगे SME कंपनीज के ipo आ रहे हैं तो यहाँ पे मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा हाइप क्रिएट हो रहा है। और यहाँ पे जब इतना ज़्यादा हाइप क्रिएट होता है तो मैंने देखा है कि एट द एंड कोई अगर लूज करता है, यानी कि अगर कहीं पे भी काफ़ी ज़्यादा यूफोरिया आ जाता है, लोगों को लगता है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसा बन रहा है, तो मैंने ऐसा देखा है कि जनरली वहाँ पे at the end retail investor पैसा लूज करता हुआ हमें नजर आता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो अभी इतने सारे SME IPO आ रहे हैं तो वहाँ पे टोटली आपका यही ऑप्शन होना चाहिए कि जहाँ पर अगर पचास साठ टाइम का अगर सब्सक्रिप्शन अगर आपको देखने को मिल रहा है तो वहाँ पर ही आपने अप्लाई करना चाहिए। बाकी मेरे ख्याल से टोटली अवॉइड कीजिए। कोई अगर आपको बोल रहा है कि पाँच छः टाइम ये ipo सब्सक्राइब हुआ है और ये लिस्टिंग के बाद चल जाएगा, तो देखिए ये आपका हार्ड अर्न मनी और one lakh twenty eight thousand rupees एक स्मॉल अमाउंट नहीं होता है। तो वहाँ पर अगर आपको यहाँ पे लिस्टिंग पे ये अगर मिल जाता है और अगर बाई चांस अगर आपको टेन परसेंट का लॉस होता है तो सीधा twelve thousand thirteen thousand rupees का आपको लॉस होगा। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो आपने यहाँ पे सिर्फ यही नहीं देखना चाहिए कि अगर आपको सिर्फ पंद्रह बीस परसेंटेज के प्रॉफिट होंगे, आपने ये भी देखना चाहिए कि अगर दस परसेंटेज का लॉस होता है तो क्या आप उसे ले सकते हो। और बाई चांस यहाँ पे जब ये SME कंपनीज के ipo जब नीचे खुलते हैं तो वहाँ पे सीधा लोअर सर्किट लग जाते हैं, तो ऐसा होता है कि कोई खरीदने वाला भी नहीं होता है। तो आपने ये भी सोच के लगाना चाहिए कि अगर मुझे अलॉटमेंट मिल जाती है तो क्या मैं इसे होल्ड कर सकता हूँ अगर लोअर सर्किट लगा हुआ होता है, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे जो लोग होते हैं उन्हें होल्ड होल्डिंग करने की कैपेसिटी नहीं होती है, मैक्सिमम एक हफ्ते के लिए वो होल्ड कर सकते हैं और वहाँ पे अगर बाई चांस लोअर सर्किट अगर लग जाता है तो वो भी चीज़ें आपने यहाँ पे देखनी चाहिए। मेरे ख्याल से इस ipo को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि बहुत सारा हाइप यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है और कंपनी में इतना ज़्यादा कुछ खास भी हमें यहाँ पे नजर नहीं आता है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि ईशान इंटरनेशनल के ipo के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपकी कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.